दोस्तों, आज की वीडियो में आप जान पाएंगे कि कैसे कम खर्च में बकरी पालन हम कर सकते हैं, बिना किसी खर्च के कैसे बकरी पालन कर सकते हैं, कैसे ये संभव है। दोस्त, अभी मैं सारण ज़िला में वीडियो बनाने आया था और वहाँ की जो व्यवस्था है उसके विषय में आपको बता दूं कि शुरुआत लगभग चौहत्तर बकरी से हुई थी दो साल पहले, और आज इनके पास लाइव स्टॉक का अगर देखा जाए तो तीन सौ तिहत्तर की संख्या है जो आपके सामने यहाँ पर कंप्लीट ग्रेजिंग पर है। और ग्रेजिंग आप देख पा रहे होंगे दोस्त, सारी बकरियाँ कर रही है, बिना किसी खर्च के यहाँ पर बकरी पालन होता है। रोशन जी यहाँ के ऑनर हैं, बीएससी नर्सिंग कर चुकी है और नर्सिंग सर्विस देते हैं लोगों को। बड़ी कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी उनकी है। और हमारे साथ बाबा भी हैं और इनके द्वारा भी बहुत सारी जानकारी आपको आज के वीडियो में मिलने वाली। तो बाबा ये बताइए, बहुत सारे लोग कहते हैं तब जब मैं वीडियो बनाता हूँ और थंबनेल में लिखता हूँ कि बिना किसी खर्च के बकरी पालन पॉसिबल है और बिना किसी खर्च के बकरी पालन करने का तरीका ये होता है, तो बड़ी कमेंट आता है, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए सर, एक तो बिना किसी खर्च का, तो या तो जेब में मनी हो और नहीं तो हाथ में जो है ताकत हो। ताकत के मतलब होता है लाठी, जिसकी लाठी उसकी भैंस, आपने कहावत सुनी होगी। तो अगर मेरे हाथ में बल है तो ये बल का कमाल है कि हम इसको जो है ग्रेजिंग पे रख रहे हैं। इसको सुबह से लेके शाम तक चराना है, घुमाना है, बच्चे को मिल्किंग कराना है, सारी व्यवस्था देखनी है। और अगर आप ज़्यादा संख्या में करेंगे तो आपको इस लेवल में आना ही पड़ेगा। लेकिन अगर दो, चार, दस, बीस, पचास की संख्या में आप रखते हैं, सौ की संख्या में रखते हैं, तब आप स्टॉल फीड पे रख सकते हैं। तो स्टॉल फीड में आपको मनी का खर्च करना पड़ेगा, आपका जेब ढीला होना ही होना है, इसमें कोई छिपाने के चीज़ नहीं है। एक बकरी पे दस से पंद्रह रुपया नॉर्मल खर्च गिरता है। और जब इनके पास साढ़े तीन, तीन सौ सत्तर बकरियां हैं, लगभग तीन सौ सत्तर पचहत्तर की संख्या है, तो पर बकरी पंद्रह रुपया जोड़ लीजिए, इनको कितना खर्च गिरेगा। तो ये सुविधा है ग्रेजिंग में और स्टॉल फीड में क्या खर्च गिरेगा, ये दोनों आपके सामने है। और आपका कहना सही है कि बिना किसी खर्च के, तो बिना किसी खर्च का ये सुविधा जो है आपको करना पड़ेगा, ग्रेजिंग कराना पड़ेगा। तो इसके पीछे भी खर्च है, लेकिन रूप बदल गया है। जैसे रोशन जी का व्यवसाय दूसरा है, वो बिजनेसमैन आदमी है, तो उनका जो ये फार्म चल रहा है उनके स्टाफ के बल पे चल रहा है, तो उन्होंने स्टाफ पे खर्च किया है, न कि फीडिंग पे खर्च किया है। और इनका फीडिंग जोड़ेंगे तो ज़्यादा खर्च गिरेगा, इसलिए उन्होंने स्टाफ पे के द्वारा इनको ग्रेजिंग पे रखा है।
तो यही सुविधा है, बिना खर्च के बकरी पालन होगा, लेकिन उसके लिए आपको चराई की व्यवस्था करनी पड़ेगी।
तो बाबा लंबा अनुभव आप रखते हैं बकरी पालन का, लगभग तीस चालीस की संख्या में आपके भी फार्म में बकरियां हैं, तो आप स्टॉल फीड पर रखते हैं या तो फिर चराई पर रखते हैं, इसके विषय में कुछ बताइए हमारे दर्शकों को।
देखिए सर, हमारे पास, मैं जब शुरुआत में ब्लैक बंगाल का फार्मिंग किया था तो मैं अपने क्षेत्र के अनुकूल अपना जो रख रखाव है, हमारे यहाँ धान की खेती होती है, तो उसके दौरान हमारे यहाँ चार पाँच महीने, तीन महीने धान के और दो तीन महीने गेहूं के, तो छः महीना हमारा जो है खेत खाली रहता, तो छः महीना मैं भी चराता था। पहले कई वीडियो में देखा होगा आपने, या मैं अपने वीडियो पे भी डालता हूँ, चराते हुए बकरियों का फ़ोटो वगैरह डालता हूँ। लेकिन जो धान का खेती हो जाता है उस समय मैं बाधित हो जाता हूँ। और अब मैं क्रॉस ब्रीड और कुछ बड़े ब्रीड की नस्ल का बकरी का पालन शुरू किया हूँ, इसलिए ताकि हमको समय नहीं मिलता है तो मैं स्टॉल फीड पे उनको रख के अपना पालन करता हूँ।
तो यहाँ पर रोशन जी के पास जब पहली बार मैं आया था तो उस समय भी और अभी इस समय भी बकरी तो कंप्लीट ब्लैक बंगाल की है, हमारे दर्शक भी देख रहे हैं, लेकिन इनके यहाँ जो ब्रीडर है बड़े नस्ल का है। तो ब्लैक बंगाल बकरी और बड़े नस्ल का ब्रीडर, ये कॉम्बिनेशन जो है हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए सर, संकर नस्ल, क्रॉस ब्रीड का मतलब होता है संकर नस्ल। जिस तरह से हमारी पहले गाय हुआ करती थी, उसको लोग जर्सी का, फ्रीजियन का, साहिवाल का सीमेंट डलवा करके संकर नस्ल बना दिया गया है, ताकि उसका दूध की क्षमता को बढ़ाया जा सके। वही हाल इन बकरियों में है। जब ब्लैक बंगाल बकरी को हम बड़े ब्रीड के ब्रीडर से क्रॉस कराते हैं तो उसका जो बच्चा आता है, ये सामने देखिए, ये संकर नस्ल की बकरी आ गई है।
शायद सिरोही की है।
हाँ, सिरोही ब्रीडर होगा। इसकी माँ जो है ब्लैक बंगाल थी। इसका कद, काठी, रंग, रूप सब चेंज हो गया। सिरोही जैसा हाइट भी नहीं है और ब्लैक बंगाल से ज़्यादा हाइट भी है। आने वाले समय में ये जो बकरी बनेगी बहुत अच्छी बकरी बनेगी। तो क्रॉस ब्रीड का यही मुनाफा है कि जो बकरी आने वाला भविष्य में हमारा तैयार होगा, उसमें जो ब्लैक बंगाल में पाया जाता है दूध की कमी, इस कमी को वो दूर करेगा और बच्चे में वेट गेन जो होता है, वज़न का ये तादाद बढ़ेगा।
बाबा आप भी क्रॉस ब्रीड की वकालत करते हैं, कहते हैं हमारे किसी बहुत सारे हमारे की वीडियो के दौरान भी आप बोलते हैं कि भाई क्रॉस ब्रीड की फार्मिंग अगर करेंगे तो ज़्यादा मुनाफा होगा। लेकिन बाबा एक और चीज़ मैं देखता हूँ कि बहुत सारे फार्मरों का वीडियो हमने बनाया है, हर जगह विजिट करता हूँ, पर डे कहीं ना कहीं रहता ही हूँ। तो दो ब्लैक बंगाल बकरी और बड़े नस्ल का बकरा जो उसका रिजल्ट आता है तो रिजल्ट तो काफ़ी बढ़िया रहता है। छोटे बच्चे आते हैं तो काफ़ी क्यूट होते हैं, बहुत सुंदर होते हैं, प्यारे से होते हैं, बॉडी वेट भी काफ़ी बढ़िया उसका होता है। लेकिन ब्लैक बंगाल बकरी की ये खासियत कहे या तो फिर खामी कहे, बच्चा देने के अलावा इक्कीसवें दिन वो हीट में आ जाती है। अगर ब्रीडर के संपर्क में आ गया तो फिर मीटिंग भी कर लेती है। तो वैसी स्थिति में अगर वो कंसीव कर ली तो फिर उसका दूध जो है सूखने लगता है और बीस एक महीना के अंदर अंदर सारा दूध उसका लगभग लगभग सूख जाता है। तो वैसी स्थिति में जो बच्चे जो होते हैं बिल्कुल सूख कर खटाई हो जाते हैं, या कहें तो बिल्कुल बिल्कुल कुपोषित जैसे लगते हैं। तो उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए सर, वो तो पहला बार आपको जो क्रॉस ब्रीड के बच्चे आएंगे और उसकी माँ जब प्रेग्नेंट हो जाती है और दूध सूख जाता है तो उसको पहले बार तो आपको मीटिंग पे थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा, ताकि वो इक्कीसवें दिन हीट में आए भी तो मीटिंग न कर पाए, ताकि बच्चे कम से कम इक्कीस दिन के जगह बयालीस दिन तक दूध पिए। और ऐसे भी मीटिंग होने के बाद भी पंद्रह बीस दिन तक दूध देती है। और जब बच्चा का बिल्कुल माँ से कंटेक्ट हट जाता है, दूध घट जाता है, तो उसके बाद आपको क्रॉस ब्रीड के बच्चों को थोड़ा चोकर, चना का छिलका या मल्टीविटामिन है, सर्दी आ गया है तो सर्दी में मल्टीविटामिन से अच्छा न्यूरोकाइंड भेट है, मेकोपैक है, ये सब दवाई का इस्तेमाल आप इनको दो दो एम एल तीन तीन एम एल बॉडी वेट के अनुकूल देते रहेंगे तो ये जो है सर्वाइव कर जाते हैं। और फिर ये धीरे धीरे ज़्यादा दिन ये कुपोषित नहीं होते हैं, लेकिन माँ का दूध छोड़ने के बाद एक से डेढ़ महीना तक ये जो है, ये देखिए बच्चा देख रहे हैं ना, ये देखिए इसका माँ का दूध छूट गया है, अब ये बच्चा थोड़ा कुपोषित हो गया है।
बिल्कुल बिल्कुल, माँ का दूध जैसे ही छूटता है तो इस कंडीशन में बच्चे आ जाते हैं। तो ये कब सर उसकी रंग अपने रंगत में कब ये आएंगे बाबा?
देखिए जो बच्चे कुपोषित हो जाते हैं उनका ये देखिए बाल बड़ा हो जाता है, और यहाँ रीढ़ पे जो हड्डी पे आप हाथ रखेंगे ना तो ये कांटेदार हो जाता है,
यानी कि ये कुपोषित हो गए हैं।
ये कुपोषित हो गया है, माँ का दूध इसे भरपूर नहीं मिला।
तो सही कंडीशन में ये कब आएंगे और कैसे आएंगे?
सही कंडीशन में इनको जो है हर महीने पहला डिवार्मिंग पंद्रह दिन पे, दूसरा एक महीने का हो गया तो तीसरा जब डेढ़ दो महीने का हो जाए तो इनका डिवार्मिंग चेंज होता रहेगा। और इनको जो है छिलका, और यहाँ तो कहना ही नहीं, यहाँ तो दूब घास है और ये सबसे पौष्टिक घास है, तो ये चल रहे हैं। इनको डिवार्मिंग और थोड़ा सा अनाज की ज़रूरत है, इनको स्पेशल थोड़ा सा डाइट पचास ग्राम दे दिया जाए तो ये फिर एक आध महीना में, जैसे मान लीजिए कोई आदमी बच्चा है जो डेली दूध पीता है और उसको अचानक दूध बंद हो जाए तो रोटी पे जल्दी नहीं ना आएगा, तो कभी उसको रोटी खिलाना होगा, कभी ब्रेड खिलाना होगा, कभी मक्खन लगा के देना होगा। तो उस तरह से इनको भी धीरे धीरे कुछ ना कुछ स्पेशल डाइट दिया जाएगा, तो एक आध दो महीने के बाद ये ठीक हो जाएंगे।
यानी कि दो महीने तक, दो महीने के बाद जब ये प्रॉपर चराई पर आ जाएंगे तब इसका कंडीशन सही हो जाएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल कंडीशन ठीक हो जाएगा। देखिए ये बच्चा देखिए, ये क्रॉस ब्रीड का बच्चा है और इसका देखिए कंडीशन बहुत अच्छा हो गया अभी।
ये लगभग पाँच से छः महीना के हो गई है,
हाँ, पाँच महीना का बच्चा हो गया। और ये उसके दोनों बच्चे देख लीजिए, एक कुपोषित है जो दो महीने का बच्चा है, एक पाँच महीने का है, काफ़ी अंतर है।
काफ़ी अंतर है।
तो ये धीरे धीरे ठीक हो जाएगा,
यानी कि शुरू में दूध जब छूटेगा तो बच्चे इस तरह के हो जाएंगे, तो फार्मरों को घबराना नहीं है और बेहतर डाइट दे और जो डिवार्मिंग का जो शेड्यूल है उसको मेंटेन करे।
घबराने की जो हाँ उसको मेंटेन करें
धीरे धीरे जैसे ही चराई पर वो आएगा तो फिर वो सही है, या धीरे धीरे जैसे डाइट पर प्रॉपर डाइट पर आ जाएगा तो उसकी कंडीशन सुधर जाएगी, बिल्कुल कंडीशन में आ जाएगा।
बिल्कुल। हाँ, कंडीशन में आ जाएगा। क्यों देखिए इनको लगाव होता है ना माँ से, तो धीरे धीरे माँ दूध पिलाना बंद कर देती है। जब धीरे धीरे माँ दूध पिलाना बंद कर देगी तो ये जो है दाना पे आएंगे नहीं, तो इसलिए इनको ग्रेजिंग पे रखा है। ग्रेजिंग सीख जाती है और उसके बाद ऊपर से दाना इनको मिलेगा, कुछ मल्टीविटामिन वगैरह हल्का फुल्का दे दिया जाएगा, तो एक दो महीने में सेट हो जाते हैं।
बाबा एक और सवाल है कि ठीक है ये मदर गोट है, आपके सामने ही हमारे दर्शक देख रहे हैं, ये क्रॉस चूँकि ये बड़े नस्ल के बकरे से इसकी मीटिंग हुई और बच्चा मान लीजिए ये सामने वाला है, ये फीमेल है, इसके पास दूध की कमी है, तो ये जब बड़ी होगी तो क्या उसके पास भी दूध की कमी होगी या तो माँ से ज़्यादा उसके पास दूध होगा?
नहीं, माँ से ज़्यादा दूध होगा, माँ से ज़्यादा दूध होगा, क्योंकि ये संकर नस्ल का बच्चा हो गया। ठीक है, ये क्रॉस ब्रीड का बच्चा हो गया। माँ से हाइट भी इसका ज़्यादा होगा, बॉडी वेट भी ज़्यादा होगा। थोड़ा सा किसान को सब्र ये करना होगा कि इनको फर्स्ट ब्रीडिंग जो ये क्रॉस होता है छः महीने सात महीने में जो गर्म होगी उसमें इनको खाली बचा लेना है। अगर साल लगा देते हैं तो और अच्छी बात है, एक साल के बाद इनका मीटिंग कराएं, इनका दूध कैपेसिटी बढ़ जाएगा।
यानी कि जो ये पठिया है एक साल के बाद ही इसकी इसका मीटिंग करवाए।
देखिए सर, हमारा जो ब्लैक बंगाल है, निगेटिव जो यहाँ का कल्चर का नस्ल है, ये बकरी हमारा जो कुपोषित हो रहा है या इसका कद काठी छोटा हो रहा है, इसके पीछे यही कारण है कि बकरियां ग्रेजिंग पे जाती है, ब्रीडर साथ होता है और वो जो है सो कि चरते चरते जो है हीट में आ जाता है और ब्रीडिंग हो जाता है। मीटिंग हो जाने के बाद जो है वो गाभिन हो जाती है, कम उम्र में बच्चा दे देती है। तो खुद तो बच्चा है छः सात महीने का और बच्चा पाल लेती है, तो वैसा बकरी कैसा तैयार होगा। इसलिए थोड़ा सा इनको मीटिंग से बचाना होगा तो हमारी बकरियां भी अच्छी ग्रोथ हो जाएगी।
यानी कि जो भी किसान बंधु बकरी पालन कर रहे हैं तो कम से कम जो भी पठिया उनके पास आए तो बारह महीने तक यानी कि दो दांत तक उसको बचा कर रखें ब्रीडर से, परिपक्व हो जाए उसके बाद उसकी मीटिंग करवाएं तो बच्चे अच्छे आएंगे।
हाँ,
और ऐसे भी क्रॉसब्रीड की अगर पठिया है तो जो माँ उसकी ब्लैक बंगाल है तो उसी से लगभग डेढ़ गुना ज़्यादा दूध देगी।
डेढ़ गुना ज़्यादा, हाँ डेढ़ गुना ज़्यादा हो जाएगा, उसमें कोई शक नहीं है। और ब्लैक बंगाल का भी बच्चा है, अगर आप छः सात महीने के बाद वो हीट में आती है उसको रोक लेते हैं और ये थोड़ा एडल्ट हो जाती है तो उसका बच्चा अच्छा आ जाएगा, दूध भी अच्छा आ जाएगा।
बाबा बहुत बहुत धन्यवाद, बेहतरीन जानकारी मिली आपके द्वारा हमारे दर्शकों को।
धन्यवाद नीरज जी, आपको यहाँ तक लाने के लिए। और ये जो दृश्य लोग देख रहे हैं इसको देखें, समझे, बूझे, फिर बझें।
तो दोस्तों आपने सुना बाबा की सारी बातों को, यहाँ पर लाइव इन्होंने दिखाया भी है कि अगर बकरी पालन आप करेंगे और तो किस तरह से करेंगे तो आपको कम खर्च में बकरी पालन आपका हो जाएगा, कम बिना किसी खर्च के कैसे कर पाएंगे। साथ ही अगर क्रॉसब्रीड की बकरी का फार्मिंग आप करते हैं तो कैसे आपको ज़्यादा मुनाफा हो सकता है। सारी जानकारी बाबा के द्वारा दी गई है। तो आज की जानकारी कैसी लगी दोस्त कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।